हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google Pay for business account का जो लिंक बैंक अकाउंट है उसे आप चेंज करना चाहते हैं या फिर न्यू बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं उसे कैसे करें। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें दोस्तों, और अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको Google Pay for business app को ओपन करना है। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से पेज आएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको ऊपर की ओर देखिए एक थ्री डॉट का आइकन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक सेटिंग का आइकन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद देखिए इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको बैंक अकाउंट्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए जो यहाँ बैंक आपका लिंक है पहले से वो दिखाई देगा और साथ ही एक ऑप्शन मिलेगा ऐड बैंक अकाउंट, तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप बैंक सर्च कर सकते हैं। अगर यहाँ सामने नहीं दिखाई दे रहा है तो या फिर स्क्रॉल करके भी नीचे आप बैंक सर्च कर सकते हैं, तो अपना बैंक सर्च कर सकते हैं। जैसा कि मुझे अभी State Bank of India add करना है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने जो बैंक अकाउंट है उसका ब्रांच नेम सर्च करना है या फिर आईएफएससी कोड अगर आपको मालूम है तो यहाँ पे डायल करना है, आपका बैंक आ जाएगा। दोस्तों मेरा जो ब्रांच है वो चंद्रपुरा करके है, मैं यहाँ पे अपना ब्रांच नेम लिखा तो मेरा जो ब्रांच नेम से आईएफएससी कोड है वो भी यहाँ पे आ गया। अब मुझे इस पर सिलेक्ट करना है। दोस्तों ध्यान रखिएगा कभी-कभी एक ही नाम से देखिए दो तीन ब्रांच होते हैं। जैसे देखिए रामचंद्रपुरम यहाँ पे दो ब्रांच है, तो आईएफएससी कोड आपको बढ़िया से बढ़िया से मिला लेना है, ठीक है। जो आपका आईएफएससी कोड है उसी को सिलेक्ट करना है। अगर आपको आईएफएससी कोड नहीं पता है तो आपका जो बैंक अकाउंट का पासबुक है उस पर लिखा होता है, वहाँ से देखकर बढ़िया से मैच करके ही आप क्लिक कीजिएगा, दूसरे वाला पर मत कीजिए, क्लिक कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ अपना जो आईएफएससी कोड है उस पर। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे पूछा जाएगा आपसे ऑनर्स बैंक अकाउंट नंबर, मतलब आपका जो बैंक अकाउंट आप जो ऐड करना चाह रहे हैं उसका नंबर यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है। दोस्तों यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर डालने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा एक फाइंड बैंक अकाउंट का, नीचे आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका जो उस आईएफएससी कोड डालिए डाले हैं आप या फिर बैंक अकाउंट नंबर डाले उससे संबंधित जो अकाउंट है यहाँ पे दिखाई दे देगा। अगर दी वो अकाउंट आपसे संबंधित नहीं है, मतलब आप हो सकता है कि गलत नंबर डाल दिए हो और यहाँ पे आपका शो आपके नाम पर नहीं हो रहा है, तो इस पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करके आप अपना अकाउंट यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपका है तो यहाँ पे आप कंफर्म बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से पेज आएगा। यहाँ पे लिखा मिलेगा देखिए अंडर रिव्यू, और ऊपर भी लिखा हुआ है कि रिव्यूइंग और अकाउंट, मतलब आपका अकाउंट जो रिव्यू किया जा रहा है, चेक किया जा रहा है, सही है या नहीं। इसमें दो बिजनेस डे का टाइम लगेगा, मतलब दो दिन का टाइम लगेगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है दोस्तों। ये एक मिनट के अंदर ही रिव्यू होकर आपको प्राइमरी सेट कर देता है। जैसा कि देखिए मेरा एक मिनट के अंदर ही सेट हो गया और मेरा जो न्यू बैंक अकाउंट है उसे प्राइमरी कर दिया गया और जो पुराना बैंक अकाउंट है उसे छोड़ दिया गया। मतलब अब हम यदि अपने गूगल पे मर्चेंट पर न्यू पेमेंट रिसीव करेंगे तो ये जो न्यू बैंक अकाउंट हमने ऐड किया है उस पर रिसीव होगा, पुराने वाले पर रिसीव नहीं होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने गूगल पे मर्चेंट अकाउंट पर न्यू बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।